नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। आज हम आपको एक ऐसे साग के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे आप अपने वजन के साथ-साथ अपने चेहरे की झुर्रियों को भी दूर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्दियों के मौसम में सर्दियों के मौसम में सरसों का साग और मक्के की रोटी सबको पसंद होती है। सर्दियों में ही बाजार में हर जगह आपको हरी सब्जियां और साग देखने को मिलेंगे। विंटर सीजन में ही साग की चर्चा सबसे अधिक होती है। साग न केवल खाने में टेस्टी होता है, बल्कि ये विटामिन, मिनरल, फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट और भी बहुत सारे चीज़ों से भरपूर होने के कारण हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। साग में कैलोरी भी बहुत ही कम मात्रा में होती है, जिससे आपका मोटापा नहीं बढ़ता है। साग में कई तरह के फाइबर होते हैं, जिससे बॉडी का मेटाबॉलिज्म ठीक रहता है और वज़न को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। साथ ही इसमें मौजूद कई तरह के विटामिन और मिनरल्स ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करते हैं। इसके अलावा ठंड के मौसम में जोड़ों का दर्द एक आम परेशानी है। साग में मौजूद कैल्शियम, प्रोटीन और पोटेशियम इस तरह के दर्द में आराम देते हैं। आइए आपको बताते हैं कि सर्दियों में कौन से साग से हेल्थ को किस तरह से फ़ायदे मिलने वाले हैं। चौलाई के साग में लाइसिन नामक अमीनो एसिड पाया जाता है, जो बढ़ती उम्र के लक्षणों को रोकने में काम करता है। सर्दियों के मौसम में इस साग को खाने से लंबे समय तक झुर्रियों की समस्या से बचा जा सकता है। साथ ही चौलाई के साग में एंटीऑक्सीडेंट, मिनरल्स और कई तरह के विटामिन्स होते हैं। सर्दियों में चौलाई का साग खाने से बॉडी में विटामिन की कमी को पूरा किया जा सकता है। इस साग को कफ और पित्त नाश करने वाला भी माना जाता है। सरसों के साग में कैलोरी और फैट बहुत कम होता है, लेकिन carbohydrate, fibre, potassium, vitamin A, C, D, B twelve, magnesium, iron और कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी मौजूद होते हैं, जो बॉडी को डिटॉक्स करने में मदद करते हैं। इससे बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ती है और सर्दियों में होने वाली बीमारियों से भी बचा जा सकता है। इसमें मौजूद कैल्शियम और पोटेशियम हड्डियों को भी मजबूत और हेल्दी रखते हैं। सर्दियों में जिन लोगों के जोड़ों में दर्द रहता है, उन्हें सरसों का साग ज़रूर खाना चाहिए। पालक में protein, carbohydrate, fibre, polysaturated fat, omega three, omega six काफ़ी अधिक मात्रा में पाया जाता है। पालक में कैलोरी बहुत कम होती है। वहीं पालक में काफ़ी मात्रा में नाइट्रेट होता है, जो ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है और दिल को भी सुरक्षित रखता है। इसके अलावा एक शोध में यह भी पता चला है कि पालक में मौजूद फोलेट और विटामिन बी कई तरह के कैंसर से भी बॉडी की रक्षा करते हैं।
सर्दियों में बथुआ का साग खाना भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इस साग में कई तरह के औषधीय गुण होते हैं और साथ ही इसमें विटामिन ए, कैल्शियम, फास्फोरस और पोटेशियम भी बहुत अधिक होता है। बथुआ के साग को रेगुलर खाने से किडनी में स्टोन होने का खतरा काफ़ी कम हो जाता है। इसके अलावा बथुआ साग खाने से पेट में दर्द, गैस और कब्ज की समस्या भी दूर होती है। बथुआ के साग को आप सब्जी, रायता, पराठा और पूरी के साथ भी आसानी से खा सकते हैं। मेथी को रेगुलर खाने से ब्लड में कोलेस्ट्रॉल और लिपिड लेवल कम हो हो जाता है। इसे खाने से दिल की बीमारियों की आशंका भी कम होती है। यह ब्लड में शुगर को कंट्रोल कर डायबिटीज़ की आशंका को भी कम करता है। मेथी में folic acid, vitamin A, B six, C, potassium, iron, phosphorus और कैल्शियम काफ़ी मात्रा में होता है। यह फाइबर का सबसे अच्छा स्रोत है और आंतों को साफ रखने में मददगार साबित होता है। मेथी में प्रोटीन भी काफ़ी मात्रा में होता है। जिन लोगों को अर्थराइटिस है, उन्हें सर्दियों में रेगुलर मेथी के साग का सेवन करना चाहिए। मेथी ब्लड के जमने की आशंका को भी दूर करती है और हृदय रोगों से भी बचाती है।